हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं व्रत में खाए जाने वाली साबूदाने की kheer की रेसिपी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कढ़ाई में दो चम्मच घी ले लेंगे। जैसे हमारा घी मेल्ट हो जाएगा, हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड कर लेंगे। मात्र हमें ड्राई फ्रूट्स को, यानी जो सूखा फल है, उसे हमें 10 से 15 सेकंड तक ही भुनना है, बहुत ज़्यादा नहीं भुनना है। जैसा कि देख सकते हो आप लोग, जो मैंने इसमें किशमिश डाली हुई है वो चलाते हुए लगभग फूल गई है। जैसे फूल जाती है हम इसे तुरंत निकाल लेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा भुनने पर हमारे जो ड्राई फ्रूट्स हैं वो जल जाएंगे। तो इन्हें सभी को हम निकाल देंगे। और मैंने लगभग एक से दो चम्मच के आसपास घी लिया हुआ था, उसी में मैंने एक कटोरी sabudana मैं ऐड कर रही हूँ। तो साबूदाने को मैंने सबसे पहले तीन से चार बार अच्छे से पानी से धुल लिया था और फिर इसे दस से दस मिनट के लिए पानी में भिगो करके रख दिया था। उसके बाद से छान करके हम इसका सारा पानी निकाल देंगे और इसी घी में डाल करके अच्छे से इसे भून लेंगे। तो ज़्यादा देर हमें नहीं भूनना है, मात्र पाँच से दस सेकेंड तक हम इसमें भुनेंगे। और जैसे ही हमारा हल्का सा sabudana भुन जाएगा चलाते हुए, जैसा कि आप सभी देख ही रहे हो, तो चलाते हुए अब हम इसमें ऐड करेंगे दूध। तो दूध आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो फ़िलहाल मैं अभी इसमें ऐड कर रही हूँ एक गिलास गाय का दूध है, तो वो मैंने एक गिलास इसमें दूध डाला हुआ है। अच्छे से इसे चलाएंगे और अच्छे से सात से आठ मिनट तक मीडियम टू लो फ्लेम पर रख करके अच्छे से साबूदाने को पकाइएगा। आप साबूदाने को नॉर्मली ऐसे ही बना सकते हो घर में खाने के लिए, ये वैसे भी बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। स्वाद अनुसार चीनी डाल लेंगे। तो मैंने इसमें चार चम्मच बड़े चम्मच चीनी डाला हुआ है। अच्छे से चीनी को मिला करके मेल्ट कर लेंगे। आप चाहें तो बच्चों को इसे खिला सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा प्रोटीन और फाइबर से भरपूर होता है। बच्चों को अगर भूख ना लग रही हो तो आप इसे बनाकर खिलाइए, इससे उन्हें भूख लगना स्टार्ट हो जाएगी और ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद भी होता है। हल्का सा पकने के बाद जब मुझे थोड़ा ये गाढ़ा लग रहा था तो मैंने इसमें फिर एक गिलास दूध और ऐड कर लिया। तो मेरी गिलास जो है वो छोटी वाली, बहुत ज़्यादा बड़ी गिलास नहीं है। नॉर्मली घरों में जैसे हम लोग चाय पीने के लिए गिलास यूज़ करते हैं ना, उसी तरह की हमारी गिलास है, यानी कि लगभग कप के ही बराबर उसमें दूध आता है, यानी कि छोटी गिलास है बस, बहुत ज़्यादा नहीं है। यानी पौवा से आप देखो तो एक पाव के आसपास उसकी गिलास रहती है। दूध ऐड किया हुआ है यानी कि आधा के जी। और अच्छे से इसे चलाते हुए हम अच्छी तरीके से पकाएंगे पाँच से सात मिनट तक। ध्यान दीजिएगा बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाइएगा, क्योंकि साबूदाने को पकने में टाइम लगता है और ये धीरे धीरे पकता है। जब हल्का सा ये पक जाएगा पाँच से सात मिनट के बाद, तो हम इसमें जो हमने ड्राई फ्रूट्स भून करके रखे हुए थे वो इसमें डाल लेंगे। और लीजिए हमारा sabudana का kheer बन करके तैयार हो गया। मात्र ये दस मिनट में बन करके तैयार हो जाता है। अच्छे से आप इसे भिगो करके रखोगे तो पकाने में और ज़्यादा आसानी होती है, भिगोने की वजह से ये जल्दी कुक हो जाता है। तो इस तरह से साबूदाने की kheer बनके तैयार हो गई है। रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और व्रत में अगर आप बनाना चाहते हैं और भी रेसिपीज़ तो आसान सी और टेस्टी साबूदाने की रेसिपीज़ मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, ज़रूर से जाकर देखिएगा। Bye bye and take care.